जो हमारी estimation question की estimation and costing की जो lecture चल रही है उसमें आज हम lecture 5 discuss करने जा रहे हैं lecture 5 discuss करने जा रहे हैं जिसमें हमने पिछला क्या पढ़ा था एक बार मैं आपको review करा देता हूं जिससे कि आपको समझना है last lecture में हमने valuation chapter को complete किया था जिसमें methods of valuation में हमने कहा था कि जो हमारे काम का है वो basically कौन सा method काम का है depreciation method का है जहांपर depreciation के कारण direct जो value आती है depreciated value आती है वो हमारे पास जो भी उस समय की जो cost थी market rate के quality वो और यह fixed rate of depreciation है जो भी 100 साल की building के लिए एक माना जाता है 75 से 100 साल की के लिए ठीक है इसके बाद अलग-अलग coefficient थे जैसे 50 से पिचेतर में 1.3 और यह objective में पार्ट भी है मैंने आपको बताया भी था यह चीजा आपको इसके अलावा हमने last lecture में एक प्लिंथ यह जो हमारे पास depreciation valuation निकालने का कोशन भी किया था समझ में भी आ गया होगा फिर हमने basically estimation को चालू किया था यहां पर measurement से related हमने कहा था measurement की जरुबत पड़ेगी जहां पर एक तो length की measurement और एक steel वगेरा को kilogram में जो नापते हैं उसकी measurement चाहिए तो length में हमने fit का conversion वगेरा देखा था बिगा का conversion देखा था वर्गज गज क्या होता है यह सब inches वगेरा देखे थे ठीक है और जो हमारे दिमाग में किष्टर के लिए रहता कि plot का size इतने वर्गज का है उसको UIT की भाशा में meter square बोलते हैं तो भाग करके नो करके यह सब चीज हमने देखी थी यहां इस टील के बारे में देखा था और श्टील में लाश्ट में याद रखा था डाया मेंटर को यदि एमम में रखा जाए तो उसमें 162.19 का रिवाइड कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा उसका unit weight आ जाएगा एकाई लंबाई पर एक मेटर में नॉर्मली 12 मेटर का सरीया होता है तो 12 मेटर से गुणा करके पूरे सरीय की लंबाई निकाल सकते हैं तो हम जो साइट होती है वहाँ पर सरीया जो होता है वो ड्रा 5 जो है हमारे पास इसमें हमारे पास क्या देखना आपको एक बार तो यह समझ ले आँ ठीक है जो हमारे पास estimation बेसिक लिए चालू हो गया आप types of estimation के बारे में अगले lecture में देखेंगे परन्तु कुछ basic basic चीज है जैसे मैंने कहा था कुल मिला के measurement का काम होता है estimation costing में एक बहुत important ठीक है और मापने में maximum जो होती है वो length में होती है या weight में होती है या फिर numbers में आपते हैं कुछ items को number में आपते हैं ठीक है तो यहाँ पर एक चीज आपके समझ में आ रही है length की हमने सारी measurements की unit देख लिए एक बार हमारे पास जो हमारा engineering wing ह government of India का वो देख लीजे सबसे नीचे की जो कड़ी होती है वो होती है engineering wing है सबसे नीचे की कड़ी होती है junior engineer इससे नीचे भी supervisor वगएरा होते हैं पर आजकल वह भरती होती भी नहीं है तो शुरुवात में सबसे नीचे की post में junior engineer को ही मानते है junior engineer जो की subdivision level पर करमचारी होता ह सब division officer या फिर IN assistant engineer के नाम से जाना जाता है HDO बोलते थे पहले सब division officer HDO साब बोलते थे इनको ठीक है assistant engineer फिर उसके उपर जो होता है वो action होता है division level पर होता है यह सब division level पर होता है ठीक है तो executive engineer होते है executive engineer divisional head होता है divisional head होता है इनके उपर superintendent engineer होता है जो की पूरे circle level का एक होत आप जो भी डिविजन आते हैं वो आता है तो पूरे सरकल लेवल का एक सुप्रेडैंट इंजिनियर होता है इसके अलावा हमारे पास Assistant Executive Engineer और होता है AWE जो की Trainee होता है एक तरीके से जो IES UTSC से भरती होती है जिनकी वो हमारे पास Trainee होता है जिसका Promotion होने के बाद वो Executive Engineer ही बनता है वो हमारे पास ही आता है Action के नीचे की Level पर होता है ठीक है? परंदू Chief Engineer के बाद Additional Chief होता है और Last में Chief होता है यहाँ पर एक चीज याद रखेंगे State Level पर ही होता है, Zone Level पर ही होता है पूरे State का एक Chief Engineer होगा Additional Chief Engineer, Zone Level पर होता है तो Zone Level पर Additional Chief Engineer है और यह Circle Level पर Superintendent Engineer, Division Level पर Executive Engineer, Sub Division Level पर Assistant Engineer है ठीक है? पूरे Technical Wing का जो Head होता है वो Chief Engineer होता है इनके उपर भी होते हैं, इनके उपर जो होते हैं, गौर्न्मेंट आफ इंडिया के जो IAS rank के अधिकारी होते हैं, वो Secretary होते हैं, और इनके उपर PWD Minister होता है, मिनिस्ट्री होती है तो मिनिस्ट्री होती है तो मिनिस्ट्री में हमारे पास जो मंत्री होते हैं वो होते हैं और उनके नीचे सेकेट्री होते हैं और सेकेट्री के बाद ये इंजिनियरिंग आती है तो इंजिनियरिंग विंग चीफ इंजिनियर से चालो होती है और ये हमारे पास एक तरीके से पूरी की पूरी कहानी ठीक है अब थोड़ा सा हम यहाँ पर क्या समझेंगे अब हमारा estimation and costing proper तरीके से चालूप हो गया है ठीक है तो सबसे पहले हमारे पास एक question का जवाब आपको आना चाहिए कि estimation and costing होती क्या है what is estimate और इसकी जड़रत क्या होती है और इससे क्या पता लगता है ठीक है तो what is estimate estimate होता क्या है यह देख लीजे यह probable cost होती है एक पर इंग्लिश में मैं definition पर देता हूँ estimation is the calculation of a probable cost of project before starting the work work को start करने से पहले जो उसकी probable cost निकाले जाती है उसी को यह estimate कहा जाता है estimation and costing का जो main purpose होता है वो यह होता है कि किसी भी domain purpose होता estimation and costing का यहाँ देखे मैंने लिखा हूँ आपके लिए notes बनाए मैंने end written estimation and costing का main purpose जो होता है उसमें क्या होता है main purpose होता है यह decision लेना कि वो project को हमको लेना है या फिर नहीं लेगा ठीक है या फिर उसके लिए उस project के लिए technical sanction के लिए उसको भीजने के लिए हमको उसका estimation चाहिए चाहिए तो किसी भी project का estimation and costing क्या होता है कि उस project को undertaken करना है कि नहीं करना इसका decision पहले उसका estimate बनाके ही लिया जाता है कि कि हमारी capacity से बाहर है या हमारी sanction से बाहर है या हमारे budget से बाहर है जो भी है यह है तो basically estimation की अगर मैं बात करूँ तो estimation and costing, probable cost, exact cost नहीं होती है वो तो bill बनते हैं जो final bill बनते हैं जब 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 ही आती है पर तो more काफी pass होती है यह और probable cost होती है ठीक है यहाँ पर दो चीज़े आपको आने चाहिए एक तो आपको quantity of quantity की हर्म item की जैसे की brick work, earth work, RCC work, steel work यह सब की quantity आपको चाहिए होगी estimation and costing ठीक है आप quantity निकालेंगे कैसे quantity निकालने के लिए आपको drawing चाहिए होती है detailed drawing चाहिए होती है उसके plan elevation के view चाहिए होते हैं super structure, sub structure के सबके साथ और सरीय की भी हमें पर पास roughly calculation चाहिए होती है सरीय की design जो होती है वो तो design जो design reinforcement हो तो बाद में आती है परन तो roughly roughly idea हम लगाके रखते हैं ठीक है तो basically जो quantities निकालने की ज़र्गत होती है दूसरा market rate के इसाब से उस project की expenditure निकाली जाती है ठीक है उस project की क्या निकाली जाती है expenditure निकाली जाती है जो कि current market rate होती है उससे निकाला जाता है यह कहां से पता लगेगी government of India में CPWD या PWD जो होती है उससे निकाली जाती है यह DSR का use करती है DSR क्या होती है daily schedule rate और BSR राजस्तान में चलती है basic schedule rate इनके अधार पर हर साल revise होती रहती जो भी है items की उसकी transportation cost उसके हमारे पास material cost वो सब इसमें mention होती है ठीक है अपने देखेंगे DSR क्या होती है पलंतु जो estimation cost estimation और costing है उसमें basically आपको quantities निकालना आना चाहिए drawing पढ़कर ठीक है और market rate से उस quantity को भूना कर देंगे तो हमारे पास सीधा सीधा हमारे पास क्या है जैसे की मान लीजिए मेरे पास अगर हाँ सॉरी तो quantities कैसे निकालते हैं उसको किस तरीके से measurement में डालेंगे और सब हम चीज़ अभी देखेंगे पर उससे पहले एक चीज़ और आपको आनी चाहिए क्या यहां पर देखेंगे estimates जो होते हैं basically तो मूटा मूटा कहें तो द Preliminary estimate होता है Probable cost निकालते हैं जिसमें Plinth Area Estimate के उसी में included है ठीक है और एक होता है Detail Estimate Detail Estimate में actual cost निकल के आती है हमारे पास उस project की actual cost हम यहां पर determine कर सकते हैं थोड़ा सा आगे चलते हैं lecture को आप pause करके इनको उता लीजिए as it is quantities के लिए क्या क्या चाहिए quantities निकालने के लिए आपको क्या चाहिए होगा quantities निकालने के लिए आपको क्या चाहिए होंगे basically हमको drawings चाहिए होगी plan की section की elevation की तो basically उस structure की हमको drawing चाहिए होगी तूसरा specification चाहिए होगा rates निकालने के लिए कि बहुत जर्णल स्पेसिफिकेशन जहां पर दो तरह के स्पेसिफिकेशन होते हैं detail specification और एक जर्णल स्पेसिफिकेशन यहां पर material के बारे में rough idea दिया जाता है जब कि यहां पर हर item का कि उसमें material cost कितनी है उसमें labor cost कितनी लगेगी transportation cost कितनी लगेगी detailed में बताया गया होता है detail specification होते हैं तो दूसरा हमको काम किस तरीके से होता है उसका specification पता होना चाहिए as per engineering specification वो काम किस तरीके से होता है ऐसे ही DSR में भी specification specification volume first second Delhi DSR के आते हैं जिनमें हर एक वर्क को किस तरीके से perform करना है साइट में वह यहां पर लिखा होता है specification तो हर वर्क का specification हमको पता होना चाहिए फिर rate का idea होना चाहिए जैसे basic schedule rate में rate का idea दिया जाता है उसमें सारी rate include करके रखी जाती है तो specifications की किताबें आती है अलग से किताब का मतलब पूरा का पूरा लिटेचर होता है जो हमारे पास आना चाहिए और rate के बारे में अगर मैं बात करो rate की आइटम्स की rate की बात करें तो वो दिल्ली में DSR और रास्ता में यह मैं आपके सामने है DSR डाउनलोड भी की हुई है जैसे वाल्यूम फर्स्ट लोग यह सारा CPWD डिपार्टमेंट की वाल्यूम फर्स्ट है ऐसी दो वाल्यूम होते हैं जिसमें सारे के सारे है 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 यह अर्थ हो गया श्टील वर्क हो गया और सीज़ हो गया होता है तिवी दोजार एठार के आधार पर है अब तो 2020 चल रहा है हमारे पास तो रिवाइज हो गई होगी परंदुगे को नेट पर यही मिली तो मैंने आपके पास देखें यहां पर देखें एक बार मैं DSR का हलका सा आपको एक चीज दिखा देता हूं जिससे कि आपको एक चीज समझ में आ रहे है कि सपोस्ट करो कि जैसे यह सब हैड मूँ उटा रहा है कि मैं एक हैड आपको दिखाना चाला हूं जैसे यह पांचवे सब हैड है पांचवे सब हैड में आर सी सी रेनी फूर्ट सिमेंट कोंक्रीट की बात की हुई है तक हैड़ की बात है की तो में निकाल लेगे ट्राइंग के साफ से जो भी हमको प्लान और इलिवेशन दिया होगां थो प्लाइंग का उसके निकालेंगे परणतु जैसे आर पार सी सी का कोई काम उसको देखना है तो उससे रिलेटेटर देगी इसमें पहले से ही सब कुछ है कि जो कॉंक्रीट मिक्षर होता है जैसे एक इसमें भी होपर के साथ विदाउट अपर तो अलावी नहीं है एक देखा उसका फिराया लगेगा वह हाइरिंग चार्ज की होग पूरा decided होता है ठीक है तो government of India के जो भी payment होते है decided होते हैं ठीक है अब यहां पर देखें यह तो सब items की रेड़ दिए जैसे रेनिफोर्समेंट concrete का यह पांच वह है अब जैसे यहां पर देखें क्या लिखा हुआ है मैं हलका सा आपको बता देखा हूं जिससे कि आपको as a फील्ड में कभी जाओ तो आपको थोड़ा बहुत समझ में आए कि यह जैसे मान लीजे कि आपको क्या करना है में 20 का मिक्स करना है म 20 का मिक्स करना है म 20 से उपर का तो यह 15 का है तो एक दो चार एक दो चार का जो रेश्यों होता हो एम 15 बनाता है minimum concrete अगर वो बनाना है तो भाईया उसमें भी हमारे पास क्या लिया हुआ है ग्रेडेशन जो लिया हुआ स्टून का वो सेंड जो होती है उसन थरी की लिए है ग्रेडेशन जो लिया हुआ है नोगिक जाना चाहिए तो एक मेंटर vide क्यूब 2-4 का मिक्स बनाने का पैसा कितना मिलेगा उसको बिल्डर को जो भी कॉंट्रक्टर उसको 7296.35 रुपए का चार्ज मिलेगा ठीक ऐसे M20 का मिक्स अगर वो साइट पर बनाता है तो वही है उसके लिए उसको 7178 रुपए मिलेंगे एक मीटर की उपए तो इस तरीके से कि 5.8 में मतलब साइट पर जो बना हुआ उसके लिए ऐसी तरीके से में एक और हैड आपको पढ़ना सिखा दो हल्का सा जिससे कि आपको इस समझ में आए कि DSR बिसिकली है क्या चीज ठीक है जैसे यहाँ पर एक डेट चीन का दिया गया ह है वर्क इंवाल अगर यह तो कहा हुआ है रेनिफॉर्समेंट में काश्ट इन शेंटरिंग और यह सब का इंक्लूड है इंकलूूड है संटरिंग संटरिंग फिनिशिंग वगेरा कि सब की प्लिंथ लेवल तक के लिए यही काम आएगा ठीक है वोड़ा में करना है तो व bsr कहते हैं इसी तरीके से वाजतान में bsr चलती है उसमें head होते हैं उनके sub head होते हैं जैसे 5 पढ़ना एना चाहिए एलेवशन पढ़ना चाहिए। जनरल इस्पेसिफिकेशन की उस काम को किस रूप में परफॉंग करना है स्पेसिफिकेशन से पता लग जाता है circuitStar ऐसे आप किछ बोगने कि चीज उसम नपने और सब्सक्राइब शारे आपने देखा ह 되면 बहुत सारे देखे आपके सामने DSR है हर एक चीज का आपको देखो कि कोई cubic meter लिखा हुआ है तो RCC ज़्यादा तक cubic meter है कहीं पर each item में unit में लिखा हुआ है numbers में each कहीं meter लिखा हुआ है कोई item में लप रहा है कोई item हैं जो meter cube में कोई item में लपने में लपने में, ब्हुम रहा है यह इसी तरीके से और आगे चले जैसे मैसनरी वर्थ हुगया तो यह थे शाय suatu क्यूयद में कहीं स्कोर में यानि की कोई न कोई क्वांटिटी कभी क्यूवी क्यूंच में स МУЗЫКА 2-3 का मेरे कि यह टाव्य कर देकि अउनकी है तो इसके कुछ में इस्काइब हाई अगर बात सब्सक्राइब आर्थւर्क के लिए मैं ऑल देक्राइब नहीं ऑप मु,' आर्थ्वर्क का मतलब फॉंडेशन के लिए महनने दो है रहे का लिए यह इस में आपको फ़ांडेशन खूदने के लिए इतना वर्क अर्थ गढ़ करना फेलिए परन्तव यह खुदा ही करिया है यह मीटर क्यूब में अपता है यही मैं आपर बताना चाहर हूँ आपको कि हमारे पास यह चीज है यह मीटर क्यूब ये किस में अबता है अर्फ वर के ट्रवेशन किसमें अपता है कि गलिह इहां करेंगे तो filling जो होती है वो भी मीटर की में अपती है पर यहाँ पर एक चीज है अगर आप केवल और केवल क्या कर रहे हो खुदा ही कर रहे हो छोटे मोटे गड़ों को बढ़ने के लिए और वो गड़ा इतना चोटा है कि उसकी दैप्त 30 cm से जादा नहीं है तो अगर 30 cm से ज्यादा गहराई का अर्थवर्ख नहीं है तो उसमें मीटर स्कॉयर में नपेगा यह चीज़ आप नोट करेंगे देखिए मीटर स्कॉयर में नपेगा ठीक है और इसी तरीके से उपर से घास अठानी है सर्फेज ड्रेसिंग चोटा मोटा लेवलिंग करनी है तो भी मीट बहुत सारे आइटम है यह तो बहुत ही मतलब कह सकते हैं न बहुत ही लिमेटेड आइटम में बता रहा हूं ठीक है AC sheet होती है GI sheet होती है जो हमेरे टीन होती है न तीन सिंपल तीन बोल दो तो मीटर स्कूर में लगती है यह व्योग्ता हाँ बहुति ही फ्लोल कि करना हो तो सर्फेस डेसिंग में आता है मिटर स्कूर में डापती है पॉइंटो गर से बॹस्जता है कौन कॉन साइंटम लगना पानी की वज़े से खराब ना हो तो ऊपर एक स्टोन लखा जाता है ठीक है तो इस को हमारे पास कभी भी स्कुए मीटर में नापते हैं इंपोर्टेंट है याद करना सोलिंग क्या होती है आपट भरक प्लस्ट के नीचे जो भृण हो भी ड्यक्राइब कर लाएaround के झेचा वपाइब दिया अपूझ कनल रहा हैं और फेजा की आपको समझ मैं आरा हो हुगहाँ कर एंवह सब्सक्राइब इसी तरीके से वर्म जो फ्रकाइब इंपौर्ट है इसा मोटी दिवार को तीकलती दिवार होता मिन 230 म, मीटर की में होemicी, पार्टि इसन में जो आर्च में मताइब वपी कई में माम named यहां पर सजाने के यहां पर दूसरी बीच में जगे खाली रही तो वह कुण मिला कि हाफ ब्रीक वर्क में पॉसिबल है और उसके लिए हनी कॉम ब्रीक वर्क जो होता है उसमें मीटर इस पर मिलता है को पिंग वगएरा में कोड़नाइस में रिवीज कर रहेंगे अगर बिरीक वर्क हो तो यह है इसकर टिंग क्या होती है आप देखिए जैसे माली जीजिए दिवार होती है दिवार में फर्श के साथ-साथ कुछ आई तक आपके पास टाइल लगाई जाती है तो वह स्कर्टि इसको क्या बोला जाता है इसको बिसिकली बोला जाता है स्कर्टिंग किसमें अपती इसकर्टिंग जैसे अपने पास सीडी होती उसमें एजिंग वर्क होता है नोजिंग वर्क होता है यह रनिंग मीटर में नपती है ठीक है तो यह आपके पास रनिंग मीटर में नपती है हलका साथ को यह यहाद रखना पड़ेगा चलिए आगी चलते हैं हलका तो इस टील वर्ग जो होता है ज्यादा तर जितना जैसे कि कि किलोग्राम में नपते हैं जो बाइंडिंग वायर होती है जो आपने पास सरीय बांद देता है एक दूसरे से सरीय को जो बांदा जाता है वो भी हमारे पास कुंटल में नपती है ठीक है इसके अलाव बैंडिंग जितनी भी फैब्रिकेशन इस्टील वर्ग जाजा तर दे होता उख्रिण जब जाता बंद लॉआ थे इस नहीं कि यह स्कुचों की माल्व जी यहाद में झाखने रेलिंग Newton में होती हैं कांश कोई भी भी रखकर में होता है रोगराम में आपके कोई टारीके से स्टोनवर्क माइक्जिमस मीडर मीडरि में होता है कि आपने पास निए संचेड सेट है कि में मैं चोटा से क्ला बना और इनके बीच के वी ए तो फिर तो पूरा यह जो यह वारो था हुता है इसको भी फैंसेंग में आप लिए रहता है ठीक है एक बीड़ेंर कि जो हता है मीटर क्यूब में क्या ना परहा है अगर और डोर विंडो फ्रेम होते हैं रूफ ट्रस में बीम वगेरा होती हैं मीटर क्यूब में अपरी हैं टिंबर के बोर्ड जो होते हैं मीटर स्क्वाइर में अपरे हैं शटर गेट जो होते हैं मीटर स्क्वाइर में अपरे हैं ठीक है कि दी पी सी में में अपती है धूर में जो सीशी होती है होगी सी में हुंसी म मे nggak से बहुत सादी सी के लिए व्त-व्लिक्ता से इस आरिक हैं तो इस तरीक से दी Verma घ्ल सतकते हैं इसके अलावा देगे मैंने आपको कहाना quantity और rate की चाहिए होता है तो quantity के लिए तो MB होती है measurement को जहां length यह specification है जो हमारा IS specification है वो यही कहता है estimation costing का जो IS code है इसकोड है वो basically पहले length लिखता है फिर depth लिखता है फिर उनको गुणा करता है अगर length और width है तो meter square में आ जाईगी अगर length depth 3 में तो meter cube में आ जाईगी जो भी है यहां पर आ जाईगी number वे है तो numbers में आ जाईगी जो भी है तो यहां से तो quantity निकलती है तो MB में quantity होती है फिर abstract sheet होती है जो quantity उसकी unit और उसकी rate जो DSR as per DSR या BSR है ठीक है वह होती है महां से उसको गुणा करके उसका total amount निकालके total नीचे कर दिया तो इस तरीके से हम क्या कहते हैं अराम से costing estimation costing को नापना में आपको अगर ज्यादा दिक्कत फील्ड में तो आती नहीं तो question बहुत सारे आत चीज़ नपती है यह आपको आना चाहिए डिटेवल एश्की में यह टाइपस आफब एस्टीमेट एह एक बताया मैंने engineering होती है कौन किस लेवल पर काम करता है कौन लेवल पर होता है कौन इस्टेट लेवल पर होता है कि इसके अलावा Type of estimate next lecture हमारा रहेगा टाइप सॉप एस्टिमेट जहां हम देखेंगे क्या होता है प्लिंद एरिया एस्टिमेट क्या होता है प्लिंद एरिया क्या होता है फ्लोर एडिया ठीक है इसके बाद हम शॉट वॉल लॉंग वॉल मैथर से मेजर्मेंट के बारे में देखेंगे अभी ठीक है तो यह अवर कि दस दोस्तों को यह लेक्चर वीडियो जो है वो शेयर करेंगे कम से कम दसका और उसका स्क्रीन शोट खेंच के मेरे पास भेज देंगे तो मैं तुरंत ही आपको इसकी पीडिएफ भेज दोंगा पीडिएफ में पासवर्ड होगा जो केवल आपके लिए यूनिक होगा वह क्वैंटी है तो कल की डेट से सौम का टैस्ट है आठ्वजे से नौ बज़े के बीच में दो टैस्ट है लेवल से की स्ट्स का और दूसरा हमारे पास बारा वजे से आप्सी सिखा है जिसमें कॉलम है और तीन बज़े राजसान जीके का भौगली के स्थितिवरा परफ़िस तो आप जादा से जादा टैस्ट दें, जादा से जादा जुड़ें इत दूसरे को शेयर करें, चैनल को बढ़ाने में मेरी मदद करें, जिससे कि हम जादा से जादा बच्टों को हेल्प कर पाएं थेंक यू, बंदे मातरम जैन